नमस्कार, आज हम corn pasta salad बनाएँगे। ये जल्दी से बन जाता है। इसको बनाने के लिए यहाँ पर एक कप पास्ता, आधा कप कॉर्न, एक छोटा प्याज बारीक कटा हुआ, एक मीडियम टमाटर कटा हुआ, चार से पाँच हरी मिर्ची, एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधे छोटी चम्मच नमक, आधा नींबू लेंगे, ऑलिव ऑयल या रिफाइंड ऑयल दो बड़े चम्मच लेंगे। सबसे पहले हम एक पतीला लेंगे, गहरा बर्तन होना चाहिए, उसमें हम पानी डाल देंगे। जब पानी उबल जाएगा तब हम उसमें कॉर्न डाल देंगे। कॉर्न को हमने ब्लांच करना है। एक दो मिनट के लिए गर्म पानी में उबालेंगे और इसको ढक देंगे। कॉर्न अच्छी तरह से बॉइल्ड हो गए हैं और उनका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है, सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इनको पानी से निकाल लेंगे। ये सैलेड बहुत ही स्वाद बनता है और सबको बहुत पसंद आता है। इसको छन्नी से छान लेंगे ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। पास्ते को भी उबलते हुए पानी में डाल देंगे और थोड़ा सा तेल डाल देंगे। तेल डालने के बाद एक चुटकी के करीब नमक डाल देंगे। इससे जो पास्ता है फीका नहीं बनता है। पास्ते को सात से आठ मिनट तक अच्छी तरह से पकाएँगे और इसको हिलाते भी रहेंगे। पास्ते को हमने चेक किया तो पास्ता बिल्कुल अच्छी तरह से पक गया है। ऐसा ही पकना चाहिए, थोड़ा सा कच्चापन रहे ताकि जब हम खाएँ तो वो दांत को थोड़ा सा चिपके। अब हम पास्ते को भी पानी से निकाल लेंगे। दोनों चीज़ें हमारी तैयार हो गई हैं। चलिए अब हम पास्ता सैलेड बनाते हैं। एक मिक्सिंग बाउल लेंगे, उसमें हम बॉईल किया हुआ पास्ता डाल देंगे। बॉईल की हुई, उबाली हुई कॉर्न, मक्की के दाने डाल देंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं और हेल्दी भी होते हैं। बारीक कटा हुआ प्याज, टमाटर टमाटर के हमने बीज निकाल दिए हैं। हरी मिर्ची, लाल मिर्च पाउडर, तीखा आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। काली मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। हम प्याज, टमाटर, खीरा सैलेड खाते हैं, आज अलग तरह से सैलेड बना के खाएँगे। इनको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। आप इसमें ऑलिव ऑयल, नमक, लेमन जूस भी डाल सकते हैं ड्रेसिंग के। अब हम इसमें लेमन जूस डाल देंगे। नींबू का रस डालकर इसको अच्छी तरह से मिला देंगे ताकि सबका स्वाद जो है पास्ता सैलेड में मिक्स हो जाए और वो स्वाद बने। पास्ता सैलेड बनकर तैयार हो गया है। आप भी बनाइए, खाइए और अपने अनुभव जरूर शेयर करने का।
इसके ऊपर थोड़ा सा धनिया या बेसिल लीव्स डाल देंगे। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आपका एक शेयर मुझे बहुत सपोर्ट करता है। देखने के लिए आपका धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद। नमस्कार।